श्री राधे राधे। भक्तों, सामान्य मनुष्य जो होते हैं वो अपने शरीर के ही रूप रंग निखार में लगे रहते हैं, देहाध्यास बढ़ाते रहते हैं, शरीर का अहंकार बढ़ाते हैं और शरीर से संबंधित वस्तुओं का अहंकार बढ़ाते हैं। किंतु जो महान संत होते हैं उनका स्वभाव इससे विपरीत होता है। वो अपने शरीर का श्रृंगार नहीं करते, शरीर को एक यंत्र समझते हैं जो प्रभु की सेवा के लिए है और प्रभु के भक्तों की और फिर संपूर्ण विश्व की सेवा के लिए है। अर्थात शरीर को सेवा का साधन मानते हैं। ऐसी स्थिति आ जाती धीरे धीरे भक्तों कि शरीर पर वस्त्र नहीं हो तो भी उनको उसका ध्यान नहीं रहता है, क्योंकि उसमें आसक्ति नहीं होती है। ऐसी अवस्था थी महाराज जी की, श्री Parmeshwar Das Ji महाराज की। और माताओं के आने पर यदि उनको पता चल जाए तो शरीर को किसी वस्त्र से ढक लेते थे, नहीं तो शरीर को ढकना भी आवश्यक नहीं समझते थे। और किसी भी जगह पर भगवान का ध्यान करते हुए बैठे रहते थे। जप होता रहता था, ध्यान होता रहता था। एक दिन की बात एक भक्त बताते हैं कि महाराज जी बबूल के पेड़ के नीचे बैठे थे और उनके शरीर पर कोई भी वस्त्र नहीं था और धूल से सने हुए थे। ऐसा लगता था जैसे साक्षात कोई पुराने जमाने के ऋषि परमहंस दिगंबर विराजमान हैं, अथवा शिव जी हैं या दत्तात्रेय हैं, कोई अवधूत हैं। और जो विशेष प्रेमी भक्त लोग थे वो दर्शन दूर से कर रहे थे, महाराज जी के नेत्र बंद थे। ऐसे संतों के दर्शन से भी बड़ा कल्याण होता भक्तों। तब तक एक भक्त ने देखा कि एक ओर से ट्रैक्टर की ट्राली आ रही है जिसमें तीस पैंतीस औरतें, महिलाएं, माताएं बैठी हुई हैं। तो फिर उन भक्त ने बताया कि महाराज जी, महाराज जी, कुछ माता लोग आ रही हैं ट्रैक्टर की ट्राली में बैठी हुई, आपका दर्शन करने आ रही हैं। तो महाराज जी का आंचला एक भक्त के पास था, उन्होंने तुरंत ही महाराज जी को लपेट दिया। जब तक माताएं आई पास में तब तक लपेट दिया आंचला शरीर पर महाराज जी के। और माताएं पास में आकर के महाराज जी को प्रणाम की। तब महाराज जी ने, Parmeshwar Das Ji ने कहा कि आज चौदस है, चतुर्दशी, शायद आज आप सभी का व्रत होगा, इसलिए मैं भी दूध का प्रसाद मंगाता हूँ। तो भंडारी को पास में बुला करके कहा कि भंडार में दूध कितना रखा है। भंडारी बोले कि महाराज जी दूध तो आज सुबह सब खत्म हो गया। फिर गुरु महाराज जी बोले कि देखो श्यामा गाय के पास बड़ी बाल्टी लेकर जाओ, वो अवश्य ही मदद करेंगी। अब आप देखिए सिद्ध पुरुषों के पास जीव सेवा में कैसे भावना की प्रबलता और शुद्धता के कारण वो भी सिद्ध हो जाते हैं, अर्थात गौ माता भी सिद्ध थी। महाराज जी ने कहा बाल्टी लेकर के जाओ, बड़ी बाल्टी लेकर, वो श्यामा गाय जो हैं वो माता सहायता करेंगे। और जब वो बाल्टी लेकर के भंडारी जी गए तो बाल्टी देख करके खड़ी हो गई वो गाय, और महाराज बाल्टी भर के दूध दिया। वो दूध के लिए कभी मना नहीं करती थी गाय। दूध लेकर के आए महाराज जी के पास। महाराज जी ने कहा भंडार से शक्कर ले आओ, दूध में मिलाकर माताओं को प्रेम से पिलाओ। तो माताएं तो मना करने लगी। महाराज जी बोले नहीं, मना मत करो, ये श्यामा का प्रसाद है। आश्रम पर आने वाले भक्तों की आत्मा सेवा में, आत्मा की सेवा के भावना में ये श्यामा माता हमेशा तैयार रहती है, इसलिए इनका प्रसाद लो। तो अगले दिन कोई त्योहार था, महाराज जी ने उस दिन तो प्रसाद बांट दिया गौ माता के दूध का चीनी मिला के। और जो अगले दिन त्योहार था तो महाराज जी उस दिन कुई में अपने पुराने हनुमान जी के अड्डे पर गुड़ का प्रसाद बांटते थे। तो उन्होंने भक्तों से कहा कि चलो गुड़ का प्रसाद हनुमान जी को भोग लगा के बांटना है। तो पुजारी जी से कहा कि गुड़ निकाल करके दो। पुजारी ने एक तसली में करीब आठ किलो गुड़ दिया और गुरु महाराज जी के साथ में गुड़ लेकर के भक्त लोग पीपल में कुई में हनुमान मंदिर की ओर चल दिए। वहां पहुंच करके गुड़ के टुकड़े छोटे छोटे बना करके हनुमान जी को भोग लगाया और मौजूद जो भक्त लोग थे उनको बांटना शुरू कर दिया। और भक्तों थोड़ी देर में वहां गुड़ का प्रसाद पाने के लिए भक्तों की भीड़ हो गई, तमाम जनता एकत्र हो गई। तो जसकरण प्रोफेसर थोड़ा थोड़ा गुड़ बांटना शुरू किए जिससे कम न पड़ जाए, खत्म न हो जाए। तो ये चतुराई देखा जब इनकी महाराज जी ने, तो पास में आके बोले, तुम्हारे एक हाथ में जितना भी प्रसाद आ सके उतना उतना सभी को बांटो। अब ये बताते हैं कि मैं एक हाथ से डलिया पकड़े हुए था तथा तो दूसरे हाथ में जितना भी गुड़ आ सकता था बांटना शुरू किया। और बताते हैं कि मैं समझ गया था कि गुरु महाराज अपनी लीला कर रहे हैं। गांव के बहुत लोग आकर इकट्ठे हो गए और सभी के हाथ में भर भर करके गुड़ बांटते जा रहे थे, तसली में से लेकर अपने। और जसकरण बताते हैं कि गुड़ कम ही नहीं हो रहा था। जैसे जैसे लोगों की भीड़ बढ़ती जा रही थी वैसे वैसे गुड़ भी बढ़ता जा रहा था और ये क्रम बहुत देर तक चलता रहा। जब सभी को प्रसाद मिल गया तब भी डलिया में गुड़ मौजूद था। इसके बाद महाराज जी बोले कि अब हुरे वापस चलते हैं, बचा हुआ प्रसाद वहां बांट देंगे। इस प्रकार ये लोग हुरे वापस गए और वहां प्रसाद बांटा बचा हुआ। इसके बाद जसकरण अपने घर गए। बताते हैं कि मेरा कॉलेज चालू हो गया था। हम सुबह कॉलेज साढ़े सात बजे जाते थे और ग्यारह बजे घर आ जाते थे। इस प्रकार ये लॉ पढ़ाते थे ना भक्तों, कानून जो वकालत वाली पढ़ाई होती है, तो साढ़े सात बजे जाते थे और ग्यारह बजे घर आ जाते थे, इतनी देर पढ़ाई होती थी। और इस प्रकार बताते हैं कि हम दो या तीन दिन बाद गुरु महाराज के पास हुरे पहुंच जाते थे। और दो दिन बाद जब हुरे पहुंचे तो गुरु महाराज एक बबूल के नीचे धूल में बैठे हुए थे। वो कहते हैं कि मैंने दंडवत प्रणाम किया और उनके पास बैठ गया। थोड़ी देर बाद देखा कि पास का गांव मियाँ का पूरा नाम का गांव था, वो वहाँ के भक्त लोग सभी जाति के लोग आते थे। एक बूढ़ी महिला महाराज जी के पास आई और वो दुखी थी, रोती हुई बोली कि मेरा दामाद जो बॉम्बे कैंसर का इलाज कराने गया था वो ठीक नहीं हुआ है। डॉक्टर ने कह दिया है कि एक या दो माह में खत्म हो जाएगा, इसलिए इसे घर वापस ले जाओ। महाराज जी आप हमारे ऊपर कृपा कीजिए, क्योंकि मेरी एक ही लड़की है, अतः इसका ठीक होना बहुत ज़रूरी है। और आपने तो मरे हुए को भी ठीक कर दिया, जिंदा कर दिया। मैं बड़ी आशा लेकर आपके पास आई हूँ। भक्तों, बुढ़िया रोने लगी, बहुत जोर जोर से रोने लगी और कहने लगी कि आप ठीक नहीं करेंगे तो मैं अभी इसी समय अपना प्राण दे दूंगी, आप सिर्फ ये कह दीजिए कि ये ठीक हो जाए। महाराज जी ने उससे पूछा कि मरीज कहाँ पर है? इस पर बुढ़िया बोली कि वो तो घर पर लेटा है। महाराज जी बोले उसे यहाँ ले आओ। और तब बुढ़िया बोली कि वो चल नहीं सकता महाराज जी। बाबा बोले उसे खटिया पर लिटा कर चारपाई सहित उसको ले आओ और सीढ़ियों से पर्वत के ऊपर जा करके बैजनाथ की परिक्रमा लगवाओ। देखो भक्तों, ये सिद्ध पुरुष भगवान का ही अनुग्रह मानते हैं, अपनी कोई शक्ति नहीं मानते, इसलिए भगवान बैजनाथ की परिक्रमा लगवाए। उन्होंने कहा कि वो कृपा करेंगे, वो उन्हीं की कृपा से ठीक हो जाएगा। बुढ़िया घर गई और दामाद को खटिया पर लिटाकर चार आदमियों के साथ दामाद को उठवा के लाई और गुरु महाराज जी के कहे के अनुसार सीढ़ियां चढ़कर ऊपर पहुंची और बैजनाथ, बैजनाथ बाबा अर्थात भगवान भोले बाबा की परिक्रमा लगवाई। वहां की विभूति मरीज के माथे पर रगड़ी और महाराज आश्चर्य की बात, उस सिद्ध पुरुष की लीला कैसी थी कि देखते ही देखते मरीज बोला कि हमें खटिया से नीचे उतारो, और फिर उसने अपने पैरों से चलकर परिक्रमा लगाई। ये देखकर सभी आश्चर्य में पड़ गए और फिर वो लोग मरीज को सहारा दे दे करके पैदल पैदल नीचे उतारे। तो गुरु महाराज जी की जय जय के नार लगने लगे और महाराज जी के चरणों में वो मरीज गिरा और उनका आशीर्वाद लेकर अपने घर गया।
और बताते हैं कि आज भी वो परिवार एक बोरा गेहूं प्रतिवर्ष महाराज जी के भंडारे में पहुंचाता है और वो पूर्ण स्वस्थ हो गया। वो जिसको कैंसर अस्पताल बम्बई से कह दिया गया था कि एक महीने मर जाएगा, कृपा हो गई उसके ऊपर संत की, भगवान की। ऐसी बहुत सी लीलाएं होती थी महाराज जी के जीवन में। एक दूसरी लीला मैं बता रहा हूँ, आश्रम पर पानी की कमी पड़ रही थी, महाराज जी बोरिंग करवाना चाहते थे। तभी कुछ लोग महाराज जी के दर्शन आए। दर्शनार्थ जो आए थे उनसे महाराज जी ने पूछा कि तुम क्या करते हो? बोले महाराज मैं बोरिंग का कार्य करता हूँ। अब आप देखिए ये संत की कैसी शक्ति होती है जो ठाकुर जी के हाथ में रहती भक्त। वो उनके मन में केवल हुआ था कि यहाँ बोरिंग करवाना है, पहाड़ पर जंगल में यहाँ पानी की बहुत कमी है। तो अचानक वे भक्त लोग आए, वो कह रहे हैं कि महाराज जी पूछे क्या काम करते? बोले हम बोरिंग का काम करते हैं। महाराज जी ने कहा हमें बोरिंग करनी है, क्या तुम लोग कर दोगे? उन्होंने उत्तर दिया जरूर करूंगा महाराज जी। तो महाराज जी बोले अपना सामान ले आओ और आज ही शुरू कर दो। वे लोग आए ये थोड़ी देर बाद, एक दो घंटे बाद, और सामान लेकर के आए। उन्होंने महाराज जी से पूछा कि किस जगह बोरिंग होनी है महाराज? महाराज जी ने उत्तर दिया श्यामा गाय के चरण जहां पर इस समय रखे हुए हैं उसी जगह पर बोरिंग कर दो। और उन लोगों ने वैसा ही शुरू कर दिया कार्य। और वो तो सिद्ध पुरुष की आज्ञा थी और गौ माता के चरण वहां विराजमान थे, इसलिए उस बोरिंग में बहुत बड़ी सफलता मिली उनको। उस बोरिंग में इतनी सफलता मिली भक्तों की वो कितने वर्ष बीत चुके हैं, लेकिन आज भी वहां पानी की कोई कमी नहीं होती कभी। और भक्त लोग उसका लाभ प्राप्त करते रहते हैं। जल की कभी कमी वहां होने ही नहीं पाती, इतनी जल की धार उस बोरिंग से निकलती रहती है। भक्तों महाराज जी तो त्यागी पुरुष थे और यही समझते थे कि संत को त्यागी होना चाहिए, लोभी लालची नहीं होना चाहिए, किसी से कुछ मांगना नहीं चाहिए, बिन मांगे जो मिल जाए उसी में संतुष्ट रहना चाहिए। महाराज जी का स्वभाव ही ऐसा था। हाँ, किसी के कल्याण के लिए जरूर ऐसी लीला करते थे कि दो चार दाने तुम अपने डालो और अपना भगवान की सेवा में अपना सब कुछ लगा दो, इस तरह से उद्धार अपना करो।
आश्रम में कमी नहीं थी, लेकिन लीला कभी कभी होती थी, नहीं तो त्याग में जीवन उनका प्रत्यक्ष था। एक भक्त बताते हैं कि मैं दोपहर को अपने घर गया और दूसरे दिन मुझे सूचना मिली कि हुरे पर चोरी हो गई है। और वहां पहुंचे तो गुरु भाई ने बताया कि यद्यपि सब महाराज जी की लीला थी, क्योंकि उन्हें पता चल गया था कि उनके शिष्य महात्मा लोग अपनी अपनी झोलियों में दक्षिणा के दिए हुए रुपए इकट्ठे करके रखते हैं और वो इकट्ठा जो किए रहते हैं उसको संभालने में लगे रहते हैं, तो उनके भजन में बाधक बन रहे हैं वो रुपए जो इकट्ठे हैं। तो महाराज जी ने उनसे रुपए मांगते हुए कहा था कि रुपए हमको दे दो, सेवा में लगाओ। और कुछ लोगों ने झूठ बोल दिया या इनकार कर दिया कि हमारे पास कहाँ है महाराज जी, जबकि रुपए इकट्ठे करने में कुछ नासमझी के कारण लगे थे लोग। तो महाराज जी की प्रेरणा से रात को चोर आ गए और उन्होंने सभी महात्माओं को एक एक करके रस्सी से बांध दिया और सबकी झोलियों से रुपए निकाल लिए। एक दिन पहले महाराज जी ने कहा था रुपए हमको दे दो तो इसको भंडारा में लगा दें, क्या करोगे रख के, इसी के संभाल में लगे रहते हो। और नहीं दिए संत, लालच में आ गए। तो फिर ये लीला हो गई भक्तों कि सब लोग सो रहे थे, महाराज जी भी सो रहे थे, और चोर लोग आकर रस्सियों से बांध बांध करके और सबकी झोलियों से पैसे निकाल लिए। और जब चलने लगे तो गुरु महाराज उनसे बोले कि हमको भी रस्सी से बांध दीजिए, नहीं तो सुबह ये लोग कहेंगे कि महाराज जी ने चोर बुलवाए थे। ये सुनकर चोर महाराज जी से बोले कि आपको बांधने की हम में शक्ति नहीं है। पर महाराज जी के कहने पर चोरों ने उनको बांध दिया और चोर वहां से चले गए। जब सुबह हुई तो सभी लोग जब इकट्ठे हुए तो पुलिस में रिपोर्ट करने की बात गांव वालों ने कही, पर गुरु महाराज ने इनकार करते हुए कहा कि ये चोर भगवान के भेजे थे और सब उन्हीं ने करवाया है, इसलिए पुलिस में रिपोर्ट करने की कोई आवश्यकता नहीं है। ये तो संतों को त्याग ही होना चाहिए, इसलिए ठाकुर जी ने लीला की है, हम पुलिस में क्यों रिपोर्ट करेंगे, मना कर दिया गुरुदेव ने। एक भक्त बताते हैं कि हर चौदस को महाराज जी के पास जरूर पहुंचता था और वहां महाराज जी के चरणों का दर्शन करता और पर्वत पर ऊपर जाकर शंकर जी को जल चढ़ाता था। इसके लिए मैं भदावना जाता था और वहां स्नान करता और वहां से जल लेकर हुरे आता और फिर शिव जी को जल चढ़ाता था। और मेरा यह नियम महीनों की दोनों चौदस को रहता था।
इसका पालन मैंने 2020 तक इस नियम का पालन गुरु महाराज की कृपा से किया। एक चौदस के दिन में पूरे से स्कूटर से निकला, मोहनपुर से मैं आगे चला था कि मुझे बहुत जोर की लघुशंका लग गई। मैंने देखा एक खेत पर ट्यूबवेल का पानी चल रहा था, तो मैंने वहाँ सड़क अपना सड़क के किनारे स्कूटर खड़ा किया। वो कहते हैं कि लघुशंका के लिए चल दिया। वहाँ मैं निवृत्त होकर अपने हाथ पैर धोया और स्कूटर की तरफ बढ़ा तो मैंने देखा कि मेरे स्कूटर के पास तीन बच्चियां खड़ी थीं, जिनकी उम्र छः से आठ वर्ष के बीच की थी। तीनों के हाथ में छोटी छोटी पूजा की थालियां थीं, जिनमें पूजा का सामान एवं जल के छोटे छोटे लोटे भी भरे हुए थे। बच्चियों के पास फैले हुए थे बड़ी सुंदर देखे सामान, जो बाल फैले हुए थे उनके, बच्चियों के जो केश फैले हुए थे, बड़ी सुंदर दिख रही थी छोटी छोटी बच्ची। तो वो कहते हैं कि मैंने सोचा कि शायद ये लड़कियां मेरे किसी गुरु भाई की होंगी जो मेरे साथ हुरे चलना चाहती होंगी। तो बोलते हैं कि मैंने उनके पास पहुंचकर उनसे पूछा कि क्या तुमको हुरे चलना है? उन्होंने मना किया। तो फिर वो पूछे कि क्या तुमको प्रसाद चाहिए? तो बोली कि बिना शिव पूजा किए प्रसाद कैसे खा सकती हूँ? बोले कि आप मुझे स्कूटर पर बैठा लें और रोकने को कहूँ वहां उतार दें। ये कहते हैं मैं सोच रहा था कि तीनों लड़कियां पूजा की थालियां लेकर मेरे स्कूटर पर बैठेंगी कैसे, बैठ ही नहीं पाएंगी। परंतु वो बोलते हैं कि जब मैंने स्कूटर स्टार्ट किया तो एक बच्ची आगे खड़ी हो गई और दो पीछे बैठ गई। उनके हाथ में थाली ज्यों की त्यों सजी हुई दिख रही थी। मैं आगे बढ़ा, लगभग एक किलोमीटर चलने पर जैसे ही घना जंगल शुरू हुआ, लड़कियों ने मेरा स्कूटर रुकवा लिया और वो कब स्कूटर से उतर कर खड़ी हो गई मुझे पता भी नहीं चला। और हमसे बोली कि भगत जी अब आप जाएं और हम लोग शिव पूजन करने जाएंगे। ऐसा कहकर के वे घने जंगल में प्रवेश हो गई और मैं खड़ा खड़ा उनको देखता रहा और वे जंगल में अंदर चली गईं। मैं सोच रहा था कि ये कोई साधारण लड़कियां नहीं थीं, क्योंकि वो कब स्कूटर पर बैठी और कब उतरी मैंने उनको देखा ही नहीं, जान ही नहीं पाया मैं।
क्योंकि साधारण लड़की होती तो चढ़ते और उतरते तो दिखलाई पड़ती कि उनके पैर चढ़ रहे हैं, उतर रहे हैं, वो पकड़ रहे हैं। ऐसा कुछ भी नहीं था। वो पहले स्कूटर पर बैठी मुझको दिखलाई पड़ी थी, फिर उतर कब चले गए मैं यही नहीं जान पाया। बताते हैं कि मैंने अपना स्कूटर खड़ा किया और वो लड़कियां जिस जगह पर खड़ी थीं उस जगह की मिट्टी अर्थात रज को मैंने अपने सिर पर लगाया और मन ही मन उनको प्रणाम करके कि कोई देवी माता थी, पूरे की ओर चल दिया। और ये सब गुरु महाराज की कृपा से ही हुआ था, क्योंकि मुझे तीनों देवियों के दर्शन प्राप्त हो गए थे। और अब मेरे समझ में आ गया था कि ये लड़की नहीं थी, ये छोटी छोटी बच्ची जो घनघोर जंगल में उतरी हैं और फिर कहाँ चली गई जंगल में कुछ मालूम नहीं, ये निश्चित ही तीन देवियां थी। और जैसे ही हुरे पहुंचे और मैंने महाराज जी के दर्शन किए तो महाराज जी वो बोलते हैं कि मुझे देख के बड़े खुश हुए और बोले कि आज तुमको दर्शन प्राप्त हो गए हैं। और कहते हैं कि मैं कुछ कहता इससे पहले ही मुझे जल लाने के लिए आदेश दिया और मैं थोड़ी देर में सारी बातें भूल गया। वो बोलते हैं कि मैं गुरुदेव की प्रसन्न मुद्रा देखकर चकित था और वो मुझसे बोले थे कि तुम्हारे ऊपर देवी माताओं की कृपा हुई, तुमको दर्शन प्राप्त हुआ है। वो कहते हैं कि मैं उस समय भूल गया था फिर, और जब मैं याद करता था तो आनंद से भर जाता था कि किस प्रकार से तीन देवी माताओं ने मुझे जंगल में दर्शन दिया और मेरे ऊपर कृपा की थी। भक्तों, अपने भक्तों पर इस प्रकार से Parmeshwar Das Ji महाराज कृपा करते थे और गरीब लोगों के ऊपर तो सदा ही अनुग्रह भरा रहता था उनका हृदय में। गुरु महाराज एक गरीब नवाज संत थे, गरीबों के दुख दर्द में सदैव मदद करते थे, उनसे दौड़ कर मिलते थे। इसके अलावा उनमें एक और बड़ी विशेषता थी कि किसी अपराध, गलती या पाप पर ध्यान नहीं देते थे, बल्कि उसमें सुधार करने के लिए उससे मिलते थे और यही उनका स्वभाव था भक्तों। और एक विशेष बात थी भक्तों कि गरीब गरीबी के कारण यदि चोरी आदि करने में लग जाते थे तो महाराज जी उनको बड़ी प्रीति के साथ एकांत में समझाते थे, जिससे उनका सुधार हो जाता था। एक घटना सुना रहा हूँ। पूरे आश्रम पर भंडारा चल रहा था। महाराज जी एक जगह बैठे हुए थे, तभी एक आदमी उनके पास आया और रोता हुआ बोला कि महाराज जी मैं बर्बाद हो गया, क्योंकि मेरी दो भैंस थी, रात को चोर उनको चुरा ले गए। अब मेरे परिवार का पालन उन्हीं भैंसों से होता था, अब मैं क्या करूं, आप बताइए। महाराज जी ने कहा तुम पहले भंडारा पालो, मेरे पास बैठो, फिर आगे बताऊंगा। और भंडारा पा के उपास में बैठा हो भक्त। महाराज जी को अपनी दिव्य दृष्टि में वो चोर दिखाई दे गए जो भैंसों को चुरा कर हुरे के जंगल से निकल रहे थे। वे चोर भूखे थे और थके हुए थे। हुरे पर भंडारे की आहट पाकर और भैंसों को वहीं जंगल में पेड़ से बांधकर आश्रम में आए, जिससे भैंस उनको दिखलाई नहीं पड़े आश्रम वालों को। उन्होंने पहले भंडारा पाया और महाराज जी की प्रेरणा से उनको प्रणाम करके पास में आकर प्रणाम किया और उसके पास जाने लगे। तो महाराज जी ने पूछा तुम लोग कौन हो और कहाँ से आए हो? उन्होंने अपना गलत नाम बताया, पता भी गलत बताया, और ये भी नहीं बताया कि हम लोग चोर हैं, भैंस चोरी करके लेके जा रहे हैं, कुछ नहीं बताया। महाराज जी धीरे से उठे और उनके पीछे पीछे चलने लगे, क्योंकि सभी के सामने उनकी चोरी उजागर नहीं करना चाहते थे महाराज जी। और एकांत में पहुंचकर महाराज जी उनसे बोले कि तुम लोग भैंस चोरी किए हो ना, और देखो भैंस चुपचाप यहाँ छोड़कर चले जाओ, ईमानदारी से मेहनत करके अपने घर चलाओ, नहीं तो बर्बाद हो जाओगे इस चोरी के कर्म में। और ये सुनकर दोनों जान गए कि बाबा हम लोगों के द्वारा भैंस की चोरी को जान गए हैं। और तब वो बाबा के चरणों में गिर कर बोले, बाबा आज माफ कर दो, अब हम लोग कभी भी ऐसे काम नहीं करेंगे, चोरी नहीं करेंगे। और ये कहकर के दोनों भैंसें उसी जगह पर छोड़कर वो चले गए और महाराज जी अपनी जगह पर आकर बैठ गए। तथा जिन व्यक्तियों की भैंस चोरी हुई थी उनसे बोले कि कभी-कभी भैंसें जो उरे के जंगल में अपने आप आ जाती हैं, तुम उरे के पहाड़ के पीछे जाकर देख लो। वो व्यक्ति उठा और पहाड़ के पीछे जाकर देखा कि दोनों भैंसें वहां मौजूद हैं। उसने पकड़ लिया। महाराज जी ने चोरी की बात उनको नहीं बताई, बहुत दिन बाद भक्तों को बताया था। और जिसकी भैंस थी वो तो प्रसन्न हो गया कि महाराज जी आपकी कृपा से भैंस मिल गई। चोरी की बात वो जान ही नहीं पाया। दूसरे भक्तों को महाराज जी ने बाद में बताया था। वो तो बोला कि आपकी कृपा हो गई जिससे हमारी भैंस मिल गई। महाराज जी को धन्यवाद देता हुआ भैंसों को लेकर अपने गांव चला गया। इस प्रकार से गरीबों के ऊपर कृपा करते रहते थे महाराज जी। उनका चरित्र आगे मैं फिर सुनाऊंगा आपको। आज यहीं प्रणाम करके विराम दे रहा हूँ भक्तों। श्री राधे राधे, जय श्री राधे राधे।